दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Assam assistant teacher LP and UP recruitment 2024 online form fill up के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो में मैं आपको step by step Assam assistant teacher का जो ऑनलाइन फॉर्म भरा रहा है उसको मैं फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा, किस तरीके से आपको अपना फॉर्म भरना है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपको फॉर्म भरने से पहले यहाँ पर इसका जो Assam Assistant Teacher का नोटिफिकेशन है इसको आपको अच्छे से चेकआउट कर लेना है। अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इसकी सारी जो डिटेल्स है वो मिल जाएगी। यहाँ पर आपको assistant teacher for upper primary school के लिए आपकी क्वालिफ़िकेशन क्या चाहिए और यहाँ पर आपको यूपी के लिए यहाँ पर जो क्वालिफ़िकेशन है इसको आपको पढ़ लेना है अच्छे से। तो चलिए मैं आपको फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आपको सबसे यहाँ पर दोस्तों आपका फॉर्म भरना दो एक दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट है। आप इसे दो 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 हज़ार चौबीस तक अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको apply online for new registration इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में प्रोसीड टू अप्लाई इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, फॉर्म अच्छे से भर सके। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट रखें जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। तो यहाँ पर दोस्तों पोस्ट कैटेगरी, तो यहाँ पर आपको लोअर प्राइमरी के लिए अप्लाई करना है या फिर अपर प्राइमरी के लिए अप्लाई करना है, ये आपको अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना है। यहाँ पर अगर आप लोअर प्राइमरी के लिए सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको इसकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपको हायर सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी और प्लस डीएलएड या आसाम टीईटी या फिर टीईटी लोअर प्राइमरी के लिए होना ज़रूरी है। और अगर अपर प्राइमरी के लिए आप करते हैं तो यहाँ पर आपको हायर सेकेंडरी या senior secondary DElEd plus BEd या फिर आसाम टीईटी या फिर central TET upper primary school के लिए आपके पास में होना ज़रूरी है। तो ये आपको अपने अकॉर्डिंग नोटिफिकेशन में चेकआउट कर लेना है। अगर आप जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं तो वो उसको यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अप्लाई टीईटी, यहाँ पर आपने आसाम टीईटी क्वालिफाई किया है या फिर सेंट्रल टीईटी, वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको फर्स्ट नेम, एप्लीकेंट का फर्स्ट नेम डालना है और यहाँ पर आपको मिडिल नेम या लास्ट नेम है तो यहाँ पर आपको लास्ट नेम डालना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना वैलिड मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर एंटर ईमेल आईडी और यहाँ पर क्रिएट your password. तो दोस्तों आपको एक पासवर्ड बना लेना है, कोई भी एक अक्षर बड़ा और बाकी अक्षर छोटे और स्पेशल कैरेक्टर और नंबर डालकर मिक्स करके आपको अपना पासवर्ड बनाना है लॉगिन करने के लिए। उसके बाद में सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। डिग्री लोअर प्राइमरी के लिए अप्लाई किया है वो यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आपका यूज़र आईडी, आपकी ईमेल आईडी रहेगी और पासवर्ड आपने जो बनाया है वो यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पर लॉगिन करना है। तो आप जैसे लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपको आपका जो डेटाबेस है ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप ध्यानपूर्वक आपको सारी चीज़ें देखना है। यहाँ पर आपको फर्स्ट प्रेफरेंस डिस्ट्रिक्ट, आप यहाँ पर कौन से डिस्ट्रिक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं अपना प्रेफरेंस दे देना है। फर्स्ट और सेकंड थर्ड तीनों अलग अलग डिस्ट्रिक्ट का आपको प्रेफरेंस दे देना है। यहाँ पर choice district as per the available of the vacancies in medium of school में जो भी होगी वो उसके अकॉर्डिंग ही आपको मिलेगी। यहाँ पर apply for the post of lower primary school के लिए आपने किया है। यहाँ पर आपको फादर्स नेम डालना है इस बॉक्स में, यहाँ पर आपको मदर्स नेम डालना है, यहाँ पर गार्जियन नेम्स डाल देना है। यहाँ पर आप मैरिड है अनमेरिड सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से ईयर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में जेंडर आप मेल कैंडिडेट है फीमेल कैंडिडेट सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको कैटेगरी आप OBC, general, SC, STP, STH जो भी आपकी कैटेगरी है सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर गार्जियन मोबाइल नंबर डालेंगे इस बॉक्स में। यहाँ पर दोस्तों आपको लोकेलिटी में care of house number, part, room number, road number जो भी हो आपका यहाँ पर एड्रेस डालेंगे। यहाँ पर आपका विलेज या टाउन सिटी का नाम, यहाँ पर पुलिस स्टेशन का नाम डालेंगे। यहाँ पर आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आपको अपने एरिया का पिन कोड डाल देना है। और अगर आपका दोनों एड्रेस डिटेल्स परमानेंट एड्रेस और यहाँ पर प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पर इस डब्बे पर टिक कर देना है। अगर आप परमानेंट एड्रेस अलग से देना चाहते हैं तो इस पर टिक नहीं करना है, यहाँ पर अलग से दे सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आर यू इंडियन सिटीजन, आप इंडिया के हैं तो आप यस करना है। यहाँ पर फिर आपको इफ़ ये यहाँ पर आपका बर्थ इंडिया में हुआ है तो वो यहाँ पर बर्थ इस पर टिक करेंगे। उसके बाद में परमानेंट रेसिडेंट ऑफ आसाम, आप आसाम के हैं तो यस करना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों अगर आप स्पोर्ट पर्सन हैं, आपने कोई गेम खेला है, उसका सर्टिफिकेट है आपका स्टेट लेवल का, नेशनल लेवल या इंटरनेशनल लेवल का, तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो पर टिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों रिप्रेजेंटेड इन कल्चरल एक्टिविटीज़, तो यहाँ पर अगर आपके पास में कोई कल्चरल एक्टिविटीज़ है तो आप यहाँ पर दे सकते हैं, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर मेंबर ऑफ एनसीसी, अगर आपके पास में एनसीसी का बीसी प्रमाण पत्र है तो सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर अगर आप पर्सन विथ डिसेबिलिटी में आते हैं चालीस परसेंट से ज़्यादा तो यस कर देंगे, नहीं आते हैं तो आप नो पर टिक कर देना है। H S L C year of passing, आप टेंथ क्लास कौन से ईयर में पास किया था वो यहाँ पर अपना apply for betterment improvement marks in respected of higher secondary, senior secondary, twelfth exam. अगर आपने ट्वेल्थ एग्ज़ाम में नंबर बढ़ाने के लिए फॉर्म भरा था, अप्लाई किया था तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आपको इस पर नो पर टिक करना है। यहाँ पर are you science background, आपको साइंस का पूछ रहा है कि साइंस सब्जेक्ट है आपके पास में, साइंस सब्जेक्ट से है आपका ट्वेल्थ तो यस करेंगे। यहाँ पर अपना पीसीबी, पीसीएम था, पीसीबी सेलेक्ट करेंगे। अगर अदर साइंस सब्जेक्ट है तो नो पर टिक करेंगे।
उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों रोल नंबर बारहवीं क्लास का डालना है, यहाँ पर बारहवीं क्लास का पासिंग ईयर, यहाँ पर टोटल मार्क, यहाँ पर ऑब्टेन मार्क और यहाँ पर कौन से बोर्ड से पास किया है, यहाँ पर कौन से स्टेट से पास किया है सेलेक्ट करेंगे। टीईटी क्वालिफिकेशन ऑटोमेटिकली आ जाएगी जो आपने सेलेक्ट किया था। यहाँ पर LP TET roll number डालना है, यहाँ पर पासिंग ईयर और यहाँ पर मार्क ऑब्टेन, यहाँ पर टोटल कितने मार्क आए हैं वो डालेंगे और यहाँ पर कौन से आसाम से किया था, कहाँ से, वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों सेंट्रल टीईटी सर्टिफिकेट नंबर डालेंगे और यहाँ पर आपका लैंग्वेज वन, यहाँ पर कौन सा सब्जेक्ट था आपका लैंग्वेज वन में वो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर सेकंड लैंग्वेज में कौन सा सब्जेक्ट था वो सेलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों अप्लाई इन स्कूल मीडियम, तो यहाँ पर आप कौन से मीडियम से आप जो फॉर्म भर रहे हैं कौन से मीडियम से अप्लाई करना चाहते हैं, हिंदी, बंगाली, आसामी या जो भी हो वो यहाँ पर इससे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में चॉइस your professional qualification, अगर यहाँ पर आपने diploma in elementary DElEd है आपके पास में या बीएलएड या फिर स्पेशल एजुकेशन, वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर अपना प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन का रोल नंबर डालेंगे, पासिंग ईयर डालेंगे, यहाँ पर टोटल मार्क्स डालेंगे, यहाँ पर मार्क ऑफ टेन डालेंगे कितने नंबर आए हैं, और यहाँ पर इंस्टीट्यूट नेम कौन से स्कूल से कौन से कॉलेज से पास किया है उसका नाम डालेंगे, यहाँ पर यूनिवर्सिटी नेम डालेंगे और यहाँ पर कौन से स्टेट से पास किया है अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों are you ex serviceman में आते हैं तो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, नो नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर वर्किंग टीचर आप पहले से हैं यहाँ पर तो सेलेक्ट कर लेना है, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। उसके बाद में दोस्तों इन दोनों डब्बों पर आपको टिक कर देना है और सबमिट बटन पर क्लिक करना है। अगली स्टेप आती है डॉक्यूमेंट अपलोड, तो ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर आपको अपना लेटेस्ट फ़ोटो ही अपलोड करना है। यहाँ पर जेपीजी फॉर्मेट रहेगा, फ़ोटो सिग्नेचर का साइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं पचास के बी और यहाँ पर पचास के बी के अंदर में आपको अपना फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर चॉइस फाइल पर क्लिक करके अपलोड कर देना है। यहाँ पर upload H S L C admit only P D F format में तीन सौ के बी के अंदर में अपलोड करना है और यहाँ पर upload H S L L C all marksheet यहाँ पर अपलोड करना है चार सौ के बी के अंदर में और यहाँ पर upload H S S L C certificate करना है अपलोड तीन सौ के बी के अंदर में पी डी एफ फॉर्मेट में। यहाँ पर अपलोड टी ई टी मार्कशीट करना है और यहाँ पर अपलोड डिप्लोमा आपने डी एल एड है, बी एल एड है या स्पेशल एलिमेंट्री जो भी हो वो यहाँ पर अपलोड करेंगे उसकी मार्कशीट और यहाँ पर अपलोड डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन की जो सर्टिफिकेट होता है वो यहाँ पर अपलोड करेंगे। और यहाँ पर दोस्तों upload your permanent residential document issue of the competent authority का जो वोटर आईडी हो, एड्रेस जिस पर लिखा हो वो यहाँ पर अपना एड्रेस प्रूफ आपको परमानेंट रेसिडेंटल अपलोड करना है। चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देना है। आपको साइज का ध्यान देना है तीन सौ के बी के अंदर में पीडीएफ फॉर्मेट में और यहाँ पर ये चार सौ के अंदर में, तो ये साइज़ का ध्यान रखिएगा। उसके बाद में आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक बार रिव्यू चेकआउट कर लेना है, आपने जो सारी डिटेल्स डाली है कि वो डिटेल्स आपकी सही है ना, अगर बाद में एडिट नहीं होगा, अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एडिट बटन मिलेगा, click to edit your application form, इस पर जाकर अभी एडिट कर सकते हैं, बाद में नहीं होगा तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। उसके बाद में इस बॉक्स पर टिक करेंगे और फाइनल सबमिट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हैं you have completed your online application successfully. तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म इस पर आपको क्लिक करना है, इसका प्रिंट आउट निकाल कर सेव करके आपको अपने पास में रख लेना है। दोस्तों इस तरीके से आप DDE Assam assistant teacher LP UP recruitment 2024 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट रखें जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।